Hello, very good evening to all of you my dear friend. मैं शांतनु शुक्ला आप सभी दोस्तों का बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल adda247 पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आपकी ये Zero to Hero जो फाउंडेशन क्लास चल रही है, maths की फाउंडेशन क्लास दोस्तों, सुबह नहीं हो पाई अनफॉर्चुनेटली, पावर कनेक्शन वगैरह की वजह से थोड़ा इशू चला, उस वजह से नहीं हो पाई। लेकिन चूंकि आपका नुकसान ना हो इसलिए मैंने इस क्लास को रीशेड्यूल किया और अभी फ़िलहाल जो अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग की इस टाइम थोड़ा सा वक्त था मेरे पास, तो इस टाइम हमने इस क्लास को अरेंज किया है। ठीक है, आ, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि हम लोग सुबह बात करते हैं उसी टाइप में पूरा का पूरा सेशन रहने वाला है। डिस्काउंट एक टॉपिक जो कि आप लोग है तो हालांकि प्रॉफिट एंड लॉस का हिस्सा, लेकिन कई ऐसे आपको इंडेक्स मिलेगी, कोई भी बुक आप लेते हो तो उसमें प्रॉफिट एंड लॉस से अलग डिस्काउंट टॉपिक ही रखा जाता है आपके सामने, तो हम लोग इसको अलग से डिस्कस करते हैं। हालांकि जितना भी कंसेप्ट आपका यूज होगा वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस का ही फंडा यूज होगा। हालांकि प्रॉफिट एंड लॉस में भी आपके परसेंटेज के ही कंसेप्ट यूज होते हैं, सक्सेसिव ब्रेकडाउन, ये सारी की सारी चीजें, तो वो सक्सेसिव वगैरह का पूरा का पूरा कंसेप्ट यहाँ पे यूटिलाइज होने वाला है। उम्मीद करेंगे दोस्तों आप सेशन को शेयर करेंगे, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और बताएं कि हाँ भाई सुबह वाली क्लास अभी शाम को चल रही है। Okay, very good evening to all of you. Corona, okay, Kanhaiya ji, Ankit ji, very good evening to all of you my dear friend. आइए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखेंगे कि देखो आज का सेशन कुछ ज्यादा ही आपको अभी अभी वाला सेशन कुछ बहुत अजीब सा दिखेगा। देखो क्यों, क्या क्या रहने वाला है सेशन समरी में हम आपको बताते हैं। आ, सुबह का वक्त होता है तो भाई थॉट ऑफ द डे से शुरुआत करते हैं। शुरुआत तो हुई थी लेकिन कुछ गड़बड़ हो गया, ठीक है। हाँ भाई वॉल्यूम ओके है ना? कोरोना अकेले हैं जो कह रहे हैं कि वॉल्यूम को बढ़ाया जाए, थोड़ा फोन का वॉल्यूम बढ़ा लो अपने। तो थॉट ऑफ द डे हम अभी नहीं कर रहे हैं क्योंकि सुबह ही शुरुआत के सुबह ही ज़्यादा अच्छा लगता है वो। उसके बाद हम लोग डिस्काउंट के कंसेप्ट सीखेंगे, डिस्काउंट के कंसेप्ट और डिस्काउंट की सारी की सारी बातें हम लोग सीखेंगे, ठीक है भाई। डिस्काउंट की सारी की सारी बातें हम लोग सीखेंगे और उसके बाद मेरे दोस्तों इसके नेक्स्ट है 20 सवाल हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, राइट दोस्तों। 20 सवाल हम लोग डिस्कस करेंगे, ध्यान दीजिएगा। डिस्काउंट कंसेप्ट सबसे पहले थीम समझेंगे ओवरऑल है क्या, और ओवरऑल 20 सवाल हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। फिर उसके बाद क्वेश्चन ऑफ द डे जो था आपका लास्ट, उसका हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। आज भी क्वेश्चन ऑफ द डे हम आपको देंगे, कोई भी चीज आपकी मिस नहीं होगी दोस्तों। एक एक्स्ट्रा चीज जो कि ट्रिक ऑफ द डे हम आपके सामने नहीं आज डिस्कस कर रहे हैं, इस वजह से 20 सवाल हम लोग करेंगे। टाइम की हमारे पास पाबंदी नहीं, हम आराम से 20 सवाल करेंगे ओवरऑल, ठीक है। इस तरीके से कि सर आप इंक्रीज करो वॉल्यूम, यार देखो अभी वॉल्यूम इतना ही रह पाएगा मेरी तरफ से, हाँ, क्योंकि दिन भर हम क्लास लिए हैं, गए हैं थक, ठीक है भाई, ओके। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं ओवरऑल इस पर्टिकुलर सेशन की। चलिए सबसे पहले तो सेशन समरी मैंने आपको बता ही दिया क्या क्या होने वाला है। कंसेप्ट सीखेंगे, उसके बाद 20 सवाल हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। 20 सवाल डिस्कस करने के बाद फिर दोस्तों हम लोग क्वेश्चन ऑफ द डे की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, ओके।
ओके, शुरुआत करते हैं दोस्तों। आ, सबसे पहले हम लोग दोस्तों कंसेप्ट्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। यार साउंड बढ़ा लो मेरे भाई, साउंड बढ़ा लो, ठीक है। चलो तो आप सेशन को शेयर करो, रीच बताओ, सब बच्चों को बताओ कि हाँ भाई सुबह वाली क्लास चल रही है। तो चलो सबसे पहले कंसेप्ट्स की ही हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। क्या होता है एक्चुअल में डिस्काउंट के बारे में, शुरुआत से अगर शुरुआत किया जाए तो बस डिस्काउंट शब्द जब हमारे कान में पहली बार पहली बार पड़ा तो वो वही दौर था जब हम एक दुकान पे गए। एक टाइम था जब हम अपने पापा के साथ दुकान पे जाया करते थे, दुकान पे गए और वहां पे एक शर्ट मुझे पसंद आई, ठीक है भाई, एक शर्ट पसंद आई और उस शर्ट पे एक प्राइस लिखी थी थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अब बस मैथ से थोड़ा हटके चीजों को सीखने की कोशिश करें, आप मैथ तक ही लिमिटेड ना रखें चीजों को, आप बस कहानी के माध्यम से पढ़ने की कोशिश करें। बस आप वो दौर याद करो जब आप बचपन में अपने पापा के साथ जाया करते थे, ठीक है, पिताजी के साथ अपने आप गए, ठीक है, अपने पिताजी के साथ आप दुकान पे गए और आपको एक शर्ट पसंद आई, शर्ट में थाउजेंड रुपीज दोस्तों प्रिंट था, ठीक है, ओके, थाउजेंड रुपीज दोस्तों शर्ट पे प्रिंट था। अब आप शुरू हो गए भाई, ठीक है, थोड़ा वॉल्यूम ओके है ना, चलो तो शर्ट आपको पसंद आ गई दोस्तों। और इसके बाद देखो हम आपको बता दें, थोड़ा आप देख पा रहे होगे, ठीक है, तो ये हमारे दो परम मित्र हैं जो ना <laughs> वही परेशान कर रहे हैं, ठीक है, परम मित्र आप समझ ही गए होगे भाई, हैं आशीष गौतम सर और संतोष कुमार रे सर, ठीक है भाई। चलिए तो यही है, चल रहा है अभी थोड़ा सा, ओके। अब देखो दोस्तों, तो हमने कहा थाउजेंड रुपीज शर्ट के ऊपर प्रिंट था, वही शॉपकीपर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो मार्क प्राइस था, शॉपकीपर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो मार्क प्राइस था। अब उस आपने थोड़ा बहुत रिक्वेस्ट किया, थोड़ा बहुत कम करो कम करो कम करो, तो उसने उस शर्ट को दोस्तों आठ सौ रुपए में बेच दिया। एक एक पॉइंट समझ लेना, बीस सवाल भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ये बात ध्यान रखना। और ये जो प्राइस है दोस्तों, ये है आपकी सेलिंग प्राइस। अब ये जो कमी की गई, जो यहाँ पे कमी आपको दो सौ रुपए की कमी दिख रही है ना, एक बात तो आपको समझ आ गई कि मार्क प्राइस में की गई कमी ही दोस्तों आपकी सेलिंग प्राइस बन गई, और जो कमी की गई दो सौ रुपए की कमी की गई, ये दो सौ रुपए की कमी ही हमारी क्या कहलाई मेरे भाई, डिस्काउंट कहलाई। ये दो सौ रुपए की ही कमी हमें डिस्काउंट के नाम से हमें पता चल गई, डिस्काउंट शब्द का परिचय हो गया, ठीक है भाई, डिस्काउंट शब्द का परिचय हो गया। अब जरा ध्यान से देखते हैं कि डिस्काउंट परसेंटेज अगर कैलकुलेट करना हो तो क्या करोगे, कितने परसेंट का डिस्काउंट दिया गया, जल्दी से बताया जाए भाई। आप बस एक काम करो यार, देखो शेयर करना ये, क्योंकि हमने अपनी तरफ से कोशिश की, अगर सुबह पावर इंटरप्शन हुआ तो हमने ये सोचा कि आपका नुकसान ना हो, और इस वजह से मैंने शाम को शेड्यूल किया है, ठीक है, मुझे भी कोई शौक नहीं था, आराम से हम आराम से सो सकते थे। तो आप लोग बस क्या करो कि सेशन को शेयर करना शुरू करो। तो हमने आपसे कहा कि परसेंटेज अगर कैलकुलेट करना होता तो हम लोग क्या करते हैं, डिस्काउंट को न्यूमरेटर पे and divide by mark price then multiplied by hundred, because we know very well that the any kind of initial value ये हमेशा क्या होती है, डिनोमिनेटर पे होती है दोस्तों, ठीक है भाई। तो ये है ओवरऑल कहानी। इस तरीके से हमने कहा कि discount upon mark price multiplied by hundred, <clears throat> okay.
चलो ठीक है भाई, हो गया, सब कुछ हो गया, ठीक है। हम आपको बता रहे थे ना कि थोड़ा बहुत बस वही है, आशीष गौतम सर और संतोष कुमार रे सर बस परेशान कर रहे हैं थोड़ा बहुत। चलो ठीक है, हो गया भाई फाइनल। अब देखो, तो एक चीज तो आपको पता चल गई डिस्काउंट परसेंटेज का मतलब ये होता है। अब आपको इससे क्या हेल्प मिलेगी, इससे ये हेल्प मिलेगी। अब आप रख सकते हो 200 बटे कितना 1000 मल्टीप्लाइड बाय 100, इस तरीके से आप कर सकते हो। एक पॉइंट और यहाँ पे हम दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं, एक पॉइंट जरा और समझें आप, यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। एक बात ध्यान रखना, अगर हम आपसे कह देते हैं कहीं पे भी, सपोज आपसे ये कह रहे हैं कि 30% का डिस्काउंट, ये शब्द अगर आपके कान में पड़े कि 30% का डिस्काउंट, तो आपके मन में ये फील होना चाहिए इसका मतलब कि कोई भी आर्टिकल जिसपे 100 रुपए प्रिंट है मेरे दोस्तों, उस पे 30 का डिस्काउंट दिया गया, यानी कि वो सामान ओवरऑल 70 रुपए में बेचा गया। ये आपके मन में फील होना चाहिए, ठीक है भाई। पॉइंट टू पॉइंट समझते चलो, 20 सवाल करते करते आपके सामने डिस्काउंट नाम के बिल्कुल ऐसे डिस्काउंट मतलब आपको लगने लगेगा वास्तव में सबसे इजी टॉपिक maths का यही है। बस देखते जाओ आप पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है भाई। जितनी वेरिएशन, जितने कंसेप्ट होते हैं सब बताते चल रहे हैं आपको हम। ये आपको समझ आ गया। अच्छा चलो ठीक है भाई। अच्छा इसको अगर हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते तो जरा इसका रेशियो लो, इसका रेशियो लो, मतलब 100 और 70 का रेशियो लो तो आपको 10 रेशियो 7 मिल गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि क्या आपको अगर डिस्काउंट परसेंटेज दिया जाए तो आप डायरेक्ट मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस में रेशियो बता सकते हैं ना, सारे लोग बता सकते हो। हम कुछ एग्जांपल लिख रहे हैं, जल्दी से फटाफट रेशियो बताना। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं मेरे दोस्तों, आप स्क्रीनशॉट ले लें, इसको हम हटा रहे हैं। अब हम जो आपको आपसे पूछ रहे हैं, अगर हम आपसे एक एक पॉइंट दे रहे हैं, जैसे मैंने आपसे सबसे पहले कह दिया 10% डिस्काउंट आपको दिया गया, डिस्काउंट अगर 10% है तो मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो आपको बताना है। फटाक से आप सारे लोग मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो बताना इस पॉइंट पे। दूसरा हमने आपको दे दिया डिस्काउंट परसेंटेज है 12.5% का, यहां पे आप मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो बताना। हमने आपसे दे दिया डिस्काउंट परसेंटेज है दोस्तों 14 कंप्लीट 2/7% का, 14 सही 2/7% का डिस्काउंट दिया गया। मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो फटाफट से बताया जाए। देखो इन सब की बहुत हेल्प मिलेगी और बहुत अच्छे से आप सारे क्वेश्चंस को सिंप्लीफाई कर पाओगे। जल्दी फटाक से बताया जाए। अगर आपको 10%, 12.5%, 14 से 2/7% का डिस्काउंट दिया जाए तो आप मार्क प्राइस सेलिंग प्राइस का रिलेशन बता सकते हैं, बिल्कुल बता सकते हैं भाई। 10% का डिस्काउंट का मतलब हुआ कि 1/10 की कमी, क्योंकि फ्रैक्शन आप सबको पता है 10%, और एक न्यूमरेटर वाली वैल्यू किसको शो कर रही है, डिस्काउंट को शो कर रही है, डिनोमिनेटर वाली वैल्यू मार्क प्राइस को शो कर रही है। क्यों ऐसा कह रहे हैं, क्योंकि अभी अभी आप लोगों ने देखा कि डिस्काउंट परसेंटेज जो होता है, आपने अभी अभी लिखा कि डिस्काउंट परसेंटेज जो होता है वो discount upon mark price multiplied by 100 होता है। तो न्यूमरेटर की वैल्यू डिस्काउंट, डिनोमिनेटर की वैल्यू मार्क प्राइस। 10% के डिस्काउंट से आप लिख सकते हैं ना 10 रेशियो 9। अगर आपसे कहा जाए 12.5% का डिस्काउंट तो आप लिख सकते हो 8 रेशियो 7। अगर आपसे कहा जाए 14 2/7% का डिस्काउंट तो लिख सकते हैं आप 7 रेशियो 6। भाई कैसे लिख सकते हो, क्योंकि 12.5% का मतलब 1/8 होता है, 14 2/7% का मतलब 1/7 होता है। इस तरीके से आप इनके बीच में बॉन्ड बना सकते हैं, जरूरत पड़ने पे आप इनका इस्तेमाल करेंगे। ये पॉइंट आपका क्लियर हुआ, हटा रहे हैं इस चीज को भाई, ठीक है।
अब हम बात करने वाले हैं दोस्तों, पहला पॉइंट आप नोट्स बना रहे हो सारे लोग, इसीलिए हमने रीशेड्यूल किया है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पेड बैचेस अफोर्ड नहीं कर सकते और वो फाउंडेशन से पढ़ रहे हैं, तो उनका सिंगल डे भी लॉस नहीं होना चाहिए, चाहे मेरी तबीयत खराब हो, चाहे लाइट चली जाए, चाहे जो चला जाए, ये बात ध्यान रखना। तो नोट्स आप सारे लोग जो बना रहे हो उसमें आप सब ऐड करते चले चलना। पॉइंट वन हो गया। सेकंड पॉइंट आप देखो, कई बार ऐसा होता है कि जब आप शॉपिंग मॉल में घुसते हो तो अलग अलग तरीके से आपको गुमराह करने का माहौल बनाया जाता है। सबसे पहला आपके सामने बड़ा बड़ा एक लड़की सूटकेस लेके बड़ी पूरी स्क्रीन पे पूरा जो वो होता है डिस्प्ले, उस पे एक लड़की सूटकेस लेके खड़ी होती है चश्मा उश्मा लगा के, और उस पे लिखा होता है सिक्सटी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट, वो एकदम फ्लैट करने वाला होता है माहौल। तो फ्लैट डिस्काउंट चलो ठीक है, वो तो आपको समझ आता है, लेकिन जैसे ही आप आगे बढ़ते हो तो वहां पे कुछ इस टाइप का सीन होता है। लिखा जाता है कि बाई, ऐसे लिख दिया गया कि buy three get one free, एक खरीद तीन खरीदो एक आपको मुफ्त मिल जाएगा। हम आपसे पूछ रहे हैं बताइए कितने परसेंट का डिस्काउंट हुआ, आपसे पूछ रहे हैं कितने परसेंट का डिस्काउंट हुआ। भाई सेशन को लाइक और शेयर करते रहना दोस्तों, ये अपने एक तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी समझो अब इस चीज को, ठीक है भाई। अगर प्यार करते हो हमें तो भाई एक चीज एक बार इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ के आप शेयर करें अपने दोस्तों के बीच में, क्योंकि सुबह क्लास नहीं हो पाई थी, ठीक है। तो भाई यूजुअली आप सारे लोग जानते हो थाउजेंड के आसपास इसकी स्ट्रेंथ है इस पर्टिकुलर बैच की, तो वहां तक कुछ नहीं तो उसके आगे तक थोड़ा बहुत तो पहुंचाओ वहां तक। Buy three get one free का मतलब ये हुआ दोस्तों, अगर आपसे अब पूछा जाए डिस्काउंट परसेंटेज, तो आपको पता है discount upon mark price. Discount मेरे दोस्तों कितने का मिल रहा है, कितने आर्टिकल फ्री मिल रहे हैं, एक आर्टिकल फ्री मिल रहा है, है भाई मजा आ गया तुम्हें अंकित पाल, है भाई फ्लैट तो एक आपको फ्री मिल रहा है, एक आपको फ्री मिल रहा है टोटल आर्टिकल। आप ध्यान रखना नीचे मार्क प्राइस लिखनी है, तो मार्क प्राइस क्या तीन आर्टिकल की लिखोगे कि टोटल आर्टिकल, तो तीन और एक मिलके कितना हो गया चार, then one upon four multiplied by hundred, आपको पता चल गया ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट। सिमिलरली मेरे दोस्तों ध्यान से देखते चलना इस चीज को, भाई हम क्या करते हैं, वन कितना फ्री हुआ उसको न्यूमरेटर पे, डिनोमिनेटर पे टोटल वैल्यू। सिमिलरली मैंने एक और एग्जाम्पल दिया, मैंने आपसे कहा फटाफट से आंसर बताते चलो, चुटकियों में एकदम बिल्कुल हलवा है, एकदम मस्ती से आंसर बताना। हमने आपसे कहा लिखा हुआ है बाई फोर गेट दोस्तों वन फ्री, चलो भाई ठीक है, चार की खरीद पे एक मुफ्त दिया जा रहा है। देखो बहुत सारे बच्चे 33.33% भी पे लेके चले गए थे, तो 33.33% जिन्हों का आ रहा है उन्होंने किया है वन बाई थ्री, और वन बाई थ्री का मतलब वो अगर उनसे हम पूछें, एक और एग्जांपल, अगर कहीं पे लिखा हुआ है buy one get one free, ठीक है, तो जो बच्चे इस सवाल में पहले सवाल में 33.33% कर रहे थे वो वन अपॉन थ्री कर रहे थे। इसका मतलब उनके हिसाब से डिस्काउंट परसेंटेज अगर कैलकुलेट करने के लिए कहा जाए तो एक फ्री है और कितने पे, एक पे तो वन अपॉन वन कर देंगे। वन अपॉन वन का मतलब उनके हिसाब से तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। हंड्रेड परसेंट का मतलब तो पूरी दुकान खरीद लोगे तुम, जाके सीधा सामान नहीं पूछोगे, दुकान की कीमत बताओ आप फटाक से, आप दुकान की कीमत बताओ कितना हुआ, उसके बाद हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मार दो।
ऐसा तो होता नहीं है, ऐसा तो होता नहीं है। तो इसका मतलब कहां पे गलती हो रही है, इस नंबर ऑफ आर्टिकल्स में। हमेशा हम टोटल आर्टिकल लिखते हैं, तो टोटल आर्टिकल 1 और 1 मिल कितना हो गया 2, तो 1 अपॉन 2 मल्टीप्लाइड बाई 100 कितना आ जाएगा 50% ऑफ। यानी जब भी buy one get one free बोला जाए तो भाई 50% का डिस्काउंट है। Buy 4 get 1 free बोला गया तो एक आर्टिकल फ्री है, एक हमने न्यूमरेटर पे रखा, टोटल आर्टिकल 4 और 1 मिलके 5 हुआ, 1 upon 5 multiplied by 100। Now you can say the discount percentage is 20%। ये कुछ टाइप्स ऑफ डिस्काउंट रहे। डन, इतना बिल्कुल ताबड़तोड़ ऐसे आंसर बताते रहो बड़े स्तर पे। यहां तक रहा टाइप्स ऑफ डिस्काउंट, एक कैटेगरी आपने देख लिया। चीजें और आगे बढ़ी मेरे दोस्तों, हटा रहे हैं इस चीज को, चीजें और आगे बढ़ी। जब मुझसे पूछा गया एक शॉपकीपर है, एक शॉपकीपर है भाई, आ, कुछ भी आप इसका नाम रख सकते हैं, राजू लाल हमने इसका नाम रख दिया, यह है राजू लाल, ठीक है, ध्यान से समझना, यह है राजू लाल, गांव में इनकी एक परचून की दुकान है, ठीक है, यह है भाई साहब राजू लाल, ठीक है। राजू लाल जी की एक गांव में परचून की दुकान है। सामान उठाने के लिए अचानक से एक दिन वो शहर आते हैं, शहर में वहां पे देखते हैं तो शॉपिंग मॉल वगैरह, शॉपिंग मॉल वगैरह उनको दिखता है। शॉपिंग मॉल वगैरह देखने के बाद उसमें अलग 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 टाइप के डिस्काउंट जब वो देखते हैं तो उनका भी मन खुश हो जाता है कि हम भी ऐसा ही करें। तो राजू लाल ने जाकर के भाई ये सीखा वहां पे कि जब एक से ज्यादा डिस्काउंट दिया जाए, जैसे एक आदमी ने कहा कि वो दो डिस्काउंट दे रहा है 70% एंड 30%, दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहा है, मतलब वो दो डिस्काउंट दे रहा है अपने शॉप पे, अपने आर्टिकल्स पे, वो दो डिस्काउंट। सपोज आप शर्ट खरीदने गए और उसने लिखा था दो डिस्काउंट 70% then 30%, तो वही उन्होंने सीख लिया। उन्होंने अपने दुकान पे आके भाई अपने जो परचून की दुकान पे उन्होंने बता दिया कि देखो ऐसा है, ये हम नई चीनी लेके आए हैं, नए टाइप की चीनी है और इस पे आप दो टाइप का डिस्काउंट दो, जो उनके यहाँ काम करने वाला था, तो उसको बता दिए, तो वो क्या उसको बता दिए कि 70% 30% का डिस्काउंट देना। तो अब क्या हुआ, वो फिर कुछ दिन में कहीं चले गए, शाम को आए तो पता लगा कि पूरी चीनी खाली, कलेक्शन के नाम पे कुछ नहीं। उन्होंने कहा ऐसा कैसे हो गया, उन्होंने पूछा ऐसा कैसे हो गया, तो बोले आप ही तो बोले थे 70% 30% का डिस्काउंट, तो दोनों जोड़ के उसने 100% कर दिया। उसने बोला कि 100% का डिस्काउंट हो गया, और 100% का डिस्काउंट का मतलब हुआ सब कुछ फ्री में दे दिया उसने। अब उनकी बुद्धि खराब हुई, यार यहां तो मिस्टेक हो गई। तो एक्चुअल में क्या था, जब वो शहर वाला 70% और 30% का डिस्काउंट देता था तो एक्चुअल में ये डायरेक्ट आप ऐड नहीं कर सकते, डायरेक्ट आप ऐड नहीं कर सकते। ये डिस्काउंट्स होते हैं आपके सक्सेसिव, जब एक से ज्यादा डिस्काउंट दिए जाएं दोस्तों तो ये होते हैं हमारे सक्सेसिव डिस्काउंट। तो सक्सेसिव डिस्काउंट का इक्विवेलेंट डिस्काउंट का कैसे निकालते हैं, इसका मतलब ये हो रहा है कि 100 रुपए अगर मार्क प्राइस है, कोई सामान जिसपे 100 रुपए प्रिंट है, पहला डिस्काउंट आपने दिया 70% का, 100 में 70 की कमी किया, आपके पास वैल्यू आ गई 30 रुपए, यानी अब उस सामान को आपको 30 रुपए में बेचना चाहिए। लेकिन अगला आपने 30% का डिस्काउंट और दे दिया तो 30% का और डिस्काउंट दोगे तो कितना हो जाएगा, 30 का 30% 9 होता है, 9 की और कमी कर दोगे वैल्यू 21 के बराबर, और ये हो जाएगी हमारी सेलिंग प्राइस। ठीक है भाई, ये हो जाएगी मेरे दोस्तों हमारी सेलिंग प्राइस। यानी मार्क प्राइस अगर 100 है तो सेलिंग प्राइस हमारी 21 आ गई। कितने का डिस्काउंट मिला, आपने कहा 79 का डिस्काउंट, तो ये रहा इक्विवेलेंट डिस्काउंट, यानी 79% का, 100% का नहीं आया 70 और 30 जोड़ करके।
इससे ये पता चल गया कि हाँ भाई, अगर एक से ज्यादा डिस्काउंट दिए जाते हैं तो वो हमारे सक्सेसिव होते हैं, यानी कि क्रमागत बट्टा इसको कहा जाता है। सक्सेसिव का मतलब हिंदी में क्या कहा जाता है मेरे दोस्तों? क्रमागत बट्टा या फिर क्रमागत छूट, ठीक है, क्रमागत बट्टा, ठीक है भाई। अब इसका इक्विवेलेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं? ये आपने सक्सेसिव इक्विवेलेंट कैलकुलेट किया और आप सबको सक्सेसिव निकालना बहुत अच्छे से आता है। अच्छा, गौर सेंट्रल मॉल आरडीसी, बहुत बढ़िया किट्टू सिंह, सही है, ठीक है भाई। हाँ, गौर सेंट्रल मॉल से बहुत याद जुड़ी है हमारी भाई, सच में वही तो थी हमारी ब्रांच, है ना। खैर कोई बात नहीं। डिस्काउंट परसेंटेज कितना हो गया दोस्तों? 79%। क्लियर हो गया। चलो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। हम एक तरीका तो ये इस्तेमाल कर सकते हैं, एक तरीका तो मेरे दोस्तों ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा पहला मेथड रहा सक्सेसिव इक्विवेलेंट कैलकुलेट करने का। आप ध्यान रखना, इस चीज को पॉइंट करके नोट करना, पॉइंट नोट करो। एक चीज क्या बोलने जा रहे हैं हम, to calculate equivalent discount of two और more than two successive discounts. फिर से नोट करो, to calculate equivalent discount of successive to to calculate equivalent discount of two successive, two और more than two successive discount, ठीक है, इसको आप नोट कर लो। तो क्या होता है तरीका, जरा ध्यान से देखो। हम आपसे यही कह रहे हैं कि इक्विवेलेंट डिस्काउंट ऑफ, देखो 20 सवाल भी करने हमें, तो एक काम करो, शेयर शेयर वगैरह करते रहो, थोड़ा लाइक वाइक करते रहो। हम भी आगे भी कभी ऐसा हो अगर कि सेशन दिन में खराब हो जाए तो हम ये उम्मीद करें कि हाँ भाई शाम को सेशन लगवाएं लगाएंगे तो बच्चों का प्यार उसे ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऐसा हम, ये आप ही लोग के हाथ में है सब, ठीक है। तो equivalent discount of two successive discounts, ठीक है, कितना, X percent and Y percent. X percent और वाई परसेंट के दो सक्सेस, अगर सक्सेसिव डिस्काउंट दिए जा रहे हैं तो इनका इक्विवेलेंट क्या होता है? तो ये हमारा सेकंड मेथड है। पहला तरीका तो हम लोगों ने निकाल ही दिया था। दूसरा तरीका ये है कि हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं x plus y minus X Y upon hundred percent. इस तरीके से भी हम लोग दोस्तों लिख सकते हैं। एग्जाम्पल के रूप में अगर हम चीजों को समझाएं, हम आपसे कहें कैलकुलेट द discount of 40%, अगर दो एक शॉपकीपर, ठीक है भाई, एक शॉपकीपर दो सक्सेसिव डिस्काउंट देता है 40% और 20%, आप बताओ इसका इक्विवेलेंट डिस्काउंट क्या होगा। डायरेक्ट आप लिखोगे 40 प्लस 20 और फिर माइनस 40 मल्टीप्लाइड बाई 20। जल्दी जल्दी आंसर बताते चलो यार तुम लोग, है भाई, ऐसा कुछ बहुत रॉकेट साइंस नहीं चल रहा है, आप बस आंसर बताते चले। कितना हो जाएगा, 40 20 60, 60 में 8 घटा दो, आप कहोगे आपका जवाब आ गया 52%। एक आपका दूसरा तरीका ये रहा। अब हम बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट करके मार्क करना, जो हमें अप्लाई करना है हर जगह, ठीक है भाई, जो हमें हर जगह पे अप्लाई करना है, ठीक है। ये उनके लिए जब हमारी डिजिट्स ऐसे इंटीजर हों, ये तरीका भी आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम एक्स वाई नहीं मानते, हम फॉर्मूला नहीं याद करते, ठीक है। ये सब अपना स्वाभिमान वगैरह ना पढ़ाई के केस में मत अप्लाई किया करो कि पता लगा एग्जाम दे रहे हैं, नहीं नहीं हम सॉल्व करके मानेंगे, एग्जाम देने बैठे नंबर सीरीज अटक गई, कहना हम सॉल्व करके मानेंगे, हैं? तो ये अपना ईगो वगैरह सब अपने अंदर रखे रहा करें, बुद्धिमानी दिखाया करें, ठीक है भाई। तो इस तरीके को जो है आपको एब्जॉर्ब करना होगा, आपको याद होना चाहिए, क्योंकि इक्विवेलेंट अगर आपको निकालना है और ऐसे इंटीजर नंबर दिए हैं तो सबसे तगड़ा सबसे जल्दी आंसर यही देता है, मन में जोड़ के आंसर लिख देते हो। बाकी आप देखो सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपको कैलकुलेट करना हो दोस्तों ध्यान रखना, अगर आपको कैलकुलेट करना, जैसे मैंने कह दिया कि थर्टी परसेंट एंड ट्वेंटी परसेंट, दो डिस्काउंट आपके सामने मैंने आपसे पूछ लिया इक्विवेलेंट बताओ, तो अब वही सक्सेसिव तरीका कि पहले आपने किसी सामान पे तीस परसेंट की कमी की, दूसरी बार आपने बीस परसेंट की कमी की, यानी पहले कुछ इनिशियल वैल्यू मार्क प्राइस थी, आपने पहले थर्टी परसेंट की कमी की और लास्ट में आपके पास सेलिंग प्राइस बचा। यही है आपका सामने जो हम लोग सक्सेसिव में सॉल्व किए हैं। थर्टी परसेंट का मतलब होता है थ्री अपॉन टेन की कमी, ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है वन अपॉन फाइव की कमी। आप कहेंगे वैल्यू टेन है तो तीन घट के कितनी हो गई सात, यहाँ पे वैल्यू पांच है तो एक घट के कितनी हो गई चार। अब कैलकुलेट कर दो, दस पच्चे कितना हो गया पचास और सात गुणे चार कितना हो गया अट्ठाईस। कितने की कमी आपको दिख रही है यहाँ पे दोस्तों, बाईस की कमी कितने पे, पचास पे, तो बताओ सौ पे कितनी, तो बाईस बटे पचास मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड आपका जवाब आ गया चौवालीस परसेंट के बराबर। आपका जवाब दोस्तों रहा फोर्टी फोर परसेंट, ये आपका करेक्ट आंसर। तो ये हमें तरीका जो सेकंड थर्ड मेथड हमने बताया आपको, ये जो थर्ड तरीका है यही हमें सबसे ज्यादा अप्लाई करना है, फोर्टी फोर, ठीक है। थर्ड वाला जो मेथड है वो हमें हर जगह पे अप्लाई करना है। जरा ऐसा क्यों कह रहे हैं उसकी हम बात करते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, सवालों से शुरुआत करते हैं। थर्ड थर्ड वाला मेथड अभी आपको ढंग से नहीं समझ आया होगा, आगे सवालों में समझ लेंगे। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। पहला सवाल उसी तरीके से अप्लाई करना है, बस जैसे आप सक्सेसिव अप्लाई किए हैं अब तक, फटाफट से आंसर करना है बस। हाँ भाई, तीन डिस्काउंट है, फॉर्मूला वगैरह कुछ नहीं, बस आपने सक्सेसिव ब्रेकडाउन समझा है ना, परसेंटेज पूरा पढ़ाए, प्रॉफिट लॉस पढ़ाए, उसमें आपने सक्सेसिव इक्विवेलेंट निकालना सीखा है ना, बस वही करना है। मिक्सचर भी आप पढ़ चुके हो, सक्सेसिव डिक्रीमेंट। हाँ बेटे अनंत प्रकाश जी, दो से ज्यादा है ना, देखो तीन डिस्काउंट दिए गए हैं। हाँ बेटे बता रहे, मत परेशान हो। सक्सेसिव डिस्काउंट आप लोगों ने देखा था ना, चलो भाई शुरू करते हैं, जरा ध्यान से देखें। एक शॉपकीपर ने तीन डिस्काउंट दिया, साढ़े बारह परसेंट, दस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीन डिस्काउंट दिया, तीन कमी, साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होता है one upon eight, ten percent का मतलब होता है one upon ten, twenty five percent का मतलब होता है वन अपॉन फोर। तीन कमियां की जा रही हैं, तीन कमियां की जा रही हैं। आप कहोगे वैल्यू अगर एट है तो दोस्तों एक घट के कितनी हो गई सात, यहाँ पे वैल्यू दस है तो एक घट के कितनी हो गई नौ, यहाँ पे वैल्यू चार है तो एक घट के कितनी हो गई तीन। अब एक दूसरे की तरफ अगर कुछ कट रहा हो तो काट देते हैं, हालांकि यहाँ पे कुछ कट नहीं रहा, अगर कुछ कट नहीं रहा तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करो, आठ गुणे चार बत्तीस धम्मा कितना हो गया तीन सौ बीस। इनको सबको हमने आपस में क्या कर दिया मल्टीप्लाई, इनको भी आपस में मल्टीप्लाई कर दो, नौ गुणे सात कितना हो गया तिरसठ, तीन गुणे तीन नौ, तीन छह अट्ठारह, वन एटी नाइन। इसका मतलब सिंपल सा इतना हो रहा है आपने सक्सेसिव इक्विवेलेंट एक बार नहीं बहुत बार किया है, तो ये तरीका आपने बहुत बार देखा है। इसका मतलब सिर्फ इतना हो रहा है कि अगर 320 हमारी मार्क प्राइस है, किसी भी सामान पे आपने 320 रुपए प्रिंट कर रखे हैं, इसका मतलब वो सामान हमारा 189 में बेचा जा रहा है। कोई भी सामान जिसमें हमने थ्री, 320 रुपए प्रिंट कर रखा है, वो सामान हमारा 189 में दोस्तों सेल किया जा रहा है, ठीक है। और इस 320 की वैल्यू क्वेश्चन ने बताई है आपको 6400 रुपए के बराबर, ठीक है। मार्क प्राइस आपको दिया गया ना कि एक मिनट, मार्क प्राइस आपको दिया गया है कितने के बराबर, 6400 के बाद 6400, और यहां पे विक्रय मूल्य नहीं, यहां पे अंकित मूल्य लिखो। हिंदी में थोड़ा सा एक मिस्टेक दिख गई मुझे, ये विक्रय मूल्य नहीं अंकित मूल्य, क्योंकि मार्क प्राइस दिया ना 6400, तो इसका मतलब कि अगर 320 मेरा 6400 के बराबर है तो 1 यूनिट की वैल्यू 20, तो बताइए ये सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी, 20 से मल्टीप्लाई कर दो, अठारह दूनी छत्तीस, एक सैंतीस हो गया, एक आठ जीरो आ गया, 3780, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर रहा। ये आपका दोस्तों पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये आपने अब तरीका समझ आ गया। तो एक से डिस्काउंट, एक से ज्यादा डिस्काउंट दिए जाए तब भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, उसी तरीके से आप क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर सकते हो, जैसा कि हम लोगों ने। अच्छा एक बात बताओ, डिस्काउंट का मतलब कमी करना ही तो होता है, अपने दिमाग में बस यही रखो कि कमी आप किसमें कर रहे हैं, तो आप मार्क प्राइस में कमी करते हो, सेलिंग प्राइस मिल जाती है। भाई हम शॉपकीपर हैं, सपोज मैंने एक पेन बनाई, पेन के ऊपर 100 रुपए प्रिंट कर दिया, हमने 20% का डिस्काउंट दिया, तो मार्क प्राइस अगर 100 रुपए थी, 20% का डिस्काउंट दिया तो मैंने 80 रुपए में बेच दिया सामान को। तो शुरुआत में कोई वैल्यू मार्क प्राइस, शुरुआत की वैल्यू मार्क प्राइस, बाद की वैल्यू हो गई सेलिंग प्राइस के बराबर। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपके सामने ये रहा, टाइमर स्टार्ट होता है। चलिए टाइम आपका खत्म हो चुका है, एक और टाइमर ले लो।
ठीक है, चलो <clears throat> आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो आपसे पूछा गया इक्विवेलेंट डिस्काउंट, बताओ कितना आंसर आ रहा है आप लोग का। Okay, 31.6, option number C, option number C आ रहा है। सीधा देखो आपके सामने 5%, 10% और 20% लिखा हुआ है। 5% का मतलब कितना हो गया 1/20, 10% का मतलब कितना हो गया 1/10, 20% का मतलब हो गया 1/5। ठीक है, ठीक, ओके। अब बस आप यहां पे देखो वैल्यू 20 है, 1 घट के कितनी हो जाएगी 19, यहां पे वैल्यू 10 है तो एक घट के कितनी हो गई 9, यहां पे वैल्यू 5 है, एक घट के कितनी हो गई 4। ठीक, मल्टीप्लाई मार दो, बीस पच्चीस सौ, सौ गुणे दस कितना हो गया 1000, यानी कि मार्क प्राइस अगर 1000 है तो इनको मल्टीप्लाई कर दो, उन्नीस गुणे नौ एक सौ इकहत्तर, चार से मल्टीप्लाई करोगे दोस्तों कितना हो जाएगा 6 8 और 4 के बराबर, सही है। अब बस आप इतना देख लो, इक्विवेलेंट डिस्काउंट पूछा जा रहा है ना, कितने की कमी आपको यहाँ पे दिख रही है, आप घटा दो, आपको जवाब कितना मिल गया 316 डिवाइड बाई 1000 मल्टीप्लाइड बाई 100। भाई ये बताओ अगर मार्क प्राइस 1000 थी तो सेलिंग प्राइस कितनी हो गई 684, और आपने क्या किया फिर 1000 से डिवाइड मल्टीप्लाइड बाई 100 कर दिया, 31.6% आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। क्लियर इतना? आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन में पढ़ा जाए। ये क्वेश्चन आपका हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, टाइमर आपका स्टार्ट होता है। चलो थोड़ा यार तुम लोग शेयर वगैरह करो सेशन को, चलो ठीक है। सवाल बहुत छोटे छोटे हैं इसीलिए 20 सवाल आप तुरंत के तुरंत कर जाओगे, 20 सवाल आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अच्छा राकेश कुमार जी पूछ रहे हैं आईबीपीएस आरबीआर आरआरबी 2020 के टेस्ट सीरीज में सारा क्वेश्चन ये दिया है वो दिया है, ठीक है भाई। तो आपके पास एक हेल्पलाइन नंबर होगा दोस्तों, उसी पे कॉल कर लेना, आपको पता चल जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलो अगले सवाल पे मूव करते हैं। आपने देखा 14 कंप्लीट 2/7% का डिस्काउंट, यानी 1/7 का डिस्काउंट दिया जा रहा है। 1/7 के डिस्काउंट का मतलब क्या हुआ, आप देखो यहाँ पे एक डिस्काउंट, देखो यहाँ पे दो डिस्काउंट दिया जा रहा है, जाने अनजाने में आपको समझ भले ना आ रहा हो, लेकिन यहाँ पे दो डिस्काउंट दिया जा रहा है। पहला डिस्काउंट है 1/7 का, पहला डिस्काउंट है दोस्तों 1/7 का, ठीक है। दूसरा डिस्काउंट अगर आप देखें तो बोला जा रहा है कि 3 आर्टिकल फ्री देता है और कितने पे, 13 पे। तो दूसरा डिस्काउंट कितने का हो गया, दो डिस्काउंट है, दूसरा डिस्काउंट तीन, आ, तीन आर्टिकल फ्री देता है 13 की खरीद पे, यानी डिस्काउंट कितना हो जाएगा 3/16। भाई टोटल आर्टिकल ऐड करोगे ना 13 और 3 मिलके 16, तो दो डिस्काउंट दिए गए, एक डिस्काउंट तो 1/7 का, दूसरा डिस्काउंट दोस्तों कितना 3/16 का। परसेंटेज करना होता 100 से मल्टीप्लाई कर देते परसेंटेज मिल जाता, परसेंटेज नहीं करना हमें, हम इक्विवेलेंट निकालेंगे और हमें सक्सेसिव इक्विवेलेंट पता है। हम कहे, क्या कहेंगे, हम कहेंगे वैल्यू 7 है तो एक घट के 6 हो गई, यहां पे वैल्यू 16 है तो दोस्तों 3 घट के कितनी हो गई 13 हो गई। अब आपको सिंप्लीफाई करना है, अब डायरेक्ट चाहे तो मल्टीप्लाई मार दो, डायरेक्ट ही मल्टीप्लाई मार दो, सोलह गुणे सात कितना हो गया 112, तेरह गुणे छह कितना हो गया, अठहत्तर। यानी आप ये कह रहे हो कि अगर यहां पे ये मार्क प्राइस है तो ये अठहत्तर क्या हो गई, सेलिंग प्राइस हो गई। आपसे बोला गया कि सामान बेचा गया है सात सौ अस्सी रुपए में, उस सामान को सात सौ अस्सी रुपए में बेचा जा रहा है, यानी इस अठहत्तर की वैल्यू क्वेश्चन ने सात सौ अस्सी रुपए के बराबर बताई है। अगर अठहत्तर की वैल्यू सात सौ अस्सी के बराबर हुई तो एक सौ बारह की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस से मल्टीप्लाई कर दो, ग्यारह सौ बीस आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी। भाई दस गुना दिख रहा था ना ये, सही है बिल्कुल, ऐसा कुछ नहीं कि बहुत मुश्किल है। आपने एक बार बस एक चीज अपने दिमाग में सेट करके रखना, बस एक ही एग्जांपल जो दे रहे हैं, हमने हम हम शॉपकीपर सपोज हैं, हमने एक सामान प्रिंट किया, उस पर सौ रुपए हमने चिपका दिया लेवल, अब उस पर अगर हम डिस्काउंट देते हैं तो उस कमी करने के बाद जो बचता है वो सेलिंग प्राइस है। अब कमियां एक हो रही हैं तो ठीक है, कमी एक से ज्यादा हो रही है तो सक्सेसिव है, बस इतने दिमाग रखो और कुछ नहीं। अगला सवाल, ठीक है, ओके निशु गौर बहुत बढ़िया। Harshvardhan Y one seven nine apply कहाँ करना है? हर्षवर्धन जी जहां पे भी आ, कोई भी आप चीज एनरोल करा रहे हो तो Y one seven nine promo code की जगह पे अप्लाई करना। जैसे महापे का आप अगर सपोज ले रहे हो तो वहां पे कोड आता है Y one seven nine apply करोगे थर्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग दोस्तों। बोला गया कि एक आदमी ने चालीस परसेंट बढ़ा करके प्रिंट किया, मार्कअप परसेंटेज बोला जाता है, मार्कअप परसेंटेज, मार्कअप अगर कहीं पे लिखा हुआ है तो ये बात ध्यान रखना कि कॉस्ट प्राइस से बढ़ाकर जितने परसेंट प्रिंट किया जाता है वही होता है मार्कअप परसेंटेज। अब मैंने आपसे कहा इसका मतलब कि सौ रुपए में हमने कोई सामान खरीदा, खुद सोचना, हमने कोई सामान सौ रुपए में खरीदा, हम उसको बेचने के उद्देश्य से खरीदे, हमने क्या किया चालीस परसेंट का ऑफ कर दिया, हमने उस पर चालीस परसेंट सॉरी ऑफ कह रहे हैं, चालीस परसेंट बढ़ा करके प्रिंट कर दिया, यानी कि मार्क प्राइस हो गई मेरी कितने के बराबर, एक सौ चालीस रुपए मार्क प्राइस। अब हम इस पे डिस्काउंट देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, कितने में हमने उस सामान को बेचा है। डिस्काउंट क्या एक दिया जा रहा है या एक से ज्यादा दिया जा रहा है, ठीक है भाई, डिस्काउंट एक दिया जा रहा है या एक से ज्यादा दिया जा रहा है, तो आप देखो ट्वेंटी परसेंट का एक डिस्काउंट, दूसरा डिस्काउंट है कि एक मुफ्त मिलता है पंद्रह की खरीद पे, तो दो डिस्काउंट है यहाँ पे, एक तो बीस परसेंट यानी कि एक बटे पांच का डिस्काउंट, दूसरा दोस्तों एक मुफ्त है पंद्रह पे यानी दूसरा डिस्काउंट है दोस्तों एक बटे सोलह। एक डिस्काउंट वन अपॉन फाइव का है, दूसरा डिस्काउंट वन अपॉन सिक्सटीन का है। इक्विवेलेंट पहले निकाल दो, तो आप कहोगे वैल्यू पांच है तो एक घट के चार हो गई, यहाँ पे वैल्यू सोलह है तो एक घट के कितनी हो गई, पंद्रह हो गई। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, पांच से ये कैंसिल हुआ तीन आ गया, इधर कैंसिल हुआ चार आ गया, यानी वैल्यू चार थी तो तीन हो गई। कितने परसेंट का डिस्काउंट, आपने कहा एक का डिस्काउंट दोस्तों चार पे, तो बताओ हंड्रेड पे कितना, जवाब आ गया ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी इक्विवेलेंट डिस्काउंट जो आया इसका वो कितना आ गया, पच्चीस परसेंट।
दो डिस्काउंट थे 20% और एक मुफ्त 15 पे, तो ओवरऑल जो डिस्काउंट इक्विवेलेंट आया वो कितना आ गया दोस्तों, 25% का। तो 20% कमी मत करना, अब आप इस पे 25% कमी करेंगे तो 125% का मतलब 1/4 होता है, 140 का 1/4 करो, करो कितना आता है 35, 35 की कमी कर दो, 35 की कमी करोगे वैल्यू 105 आ जाएगी। यानी कोई सामान जो 100 का था वो 105 में बेचा गया, कितने का प्रॉफिट आपको दिखा, 5 का प्रॉफिट, कितने पे, 100 पे, तो 5% आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। क्लियर इतना? हाँ पीयूष कुमार क्लियर है इतना? ठीक है डन। आपको जब भी एक से ज्यादा डिस्काउंट मिले आप इक्विवेलेंट निकाल देना फटाक से, बस और कुछ नहीं करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, टाइमर, फटाफट से आंसर किया जाए बस। ठीक है दोस्तों, आपको टेस्ट सीरीज लेनी है, कुछ भी लेना है, आप वाई वन सेवन नाइन अप्लाई करोगे तो आपको 30% का ऑफ मिल जाएगा। ठीक है, आप अगर महापैक लेना चाहते हैं, कोई भी चीज अगर आप ले रहे हो, कोई भी प्रोडक्ट आप ले रहे हो, तो 5179 को कोड अप्लाई करना, वहां पे आपको मिल जाएगा 30% का ऑफ। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। इसमें बोला गया कितना आंसर आ रहा है आप लोग का भाई, तपस्विनी जी, ठीक है, फ्री का कंसेप्ट, ओके। मनीष कुमार जी रिपीट कह रहे हैं, तो भाई देख लो एक बार, इसमें रिपीटिशन भी देख लो। बोला जा रहा है कि a dealer purchased washing machine for rupees 6600। अब देखो ध्यान से यहाँ पे, ठीक है, एक चीज बहुत अच्छे से समझना, एक, एक रिलेशन आप इस चीज को नोट करें, बहुत जगहों पे यूज होगा। एक रिलेशन हमेशा ध्यान रखना ये, जो कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में रिलेशन होता है। मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में जो रिलेशन होता है मेरे दोस्तों, यह ध्यान रखना बहुत यूजफुल है। 100 plus profit percent upon 100 minus discount percent, ये रिलेशन हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में रिलेशन जो होता है 100 plus profit percent upon 100 minus discount percent, बहुत यूजफुल है ये आपके लिए, ठीक है भाई, बहुत ज्यादा यूजफुल है। अब कैसे कह रहे हैं यूजफुल, जरा वो देख लेते हैं, कैसे कह रहे हैं यूजफुल जरा वो देख लेते हैं दोस्तों। हटा दें इसको, इसको बस ध्यान रखना आप, इसी का यूज होगा इसमें। तो आप ये देख रहे हो कि आपको इस क्वेश्चन में क्या दिया गया, डिस्काउंट दिया गया दोस्तों 12% का, आपको डिस्काउंट दे दिया गया 12% का, और शॉपकीपर को प्रॉफिट हो रहा है दोस्तों 10% का, 10% का प्रॉफिट हो रहा है, डिस्काउंट दिया जा रहा है 12% का। डायरेक्ट आप लिखोगे mark price upon cost price, और क्या 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट यानी 110, 100 प्लस 10 110 हो गया, डिवाइड बाय 100 माइनस डिस्काउंट यानी 100 में 12 घटा दो, आपका जवाब 88 के बराबर आ गया, ठीक है, ओके। अब इसको आप 22 से कैंसिल कर दो, 22 पंचे 110, 22 गुणे 4 कितना हो गया 88, यानी कि मार्क प्राइस अगर 5 रुपए तो कॉस्ट प्राइस 4 रुपए, यानी 4 रुपए में अगर कोई सामान, अगर 4 रुपए में कोई भी सामान खरीदा गया है तो उस पर प्रिंट किया गया है दोस्तों 5 रुपए। आपने कहा कि अपने सामान को 6600 में खरीदा है, यानी इस 4 की वैल्यू हो गई 6600, तो 1 यूनिट की वैल्यू चार एक कम चार हुआ, 6 में 4 घटाओगे 2, 26 हो जाएगा, चार छंग चौबीस, छब्बीस में 24 घटाओ 2, चार पंचे बीस, यानी 1650। 1 यूनिट की वैल्यू कितने के बराबर आ गई 1650, इस 5 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1650 से मल्टीप्लाई कर दोगे आप, आपका जवाब 8250 के बराबर आएगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, आप सबका बिल्कुल करेक्ट आंसर है 8250 my dear friend, ये आपका सबका सही जवाब रहा। क्लियर है?
ठीक है, बिल्कुल रविशंकर गुप्ता जी पूछिए, क्या पूछ रहे हैं आप? ठीक है, अगले सवाल पे मूव किया जाए। 20 सवाल करने हैं, बहुत सुस्ती मत दिखाओ आप। आ जाओ अगले सवाल पे, चीजें बस आपके हैबिट में आ जाए बस तेजी के साथ। ठीक है सर, टेस्ट सीरीज का कौन सा फोन नंबर? हर्षवर्धन जी स्टोर पे विजिट कर लिया करो कभी भी। एक बात बताओ, अगर किसी भी चीज का सपोज मुझे नंबर चाहिए, अगर मुझे कोई भी यूनिवर्सिटी है उसका नंबर चाहिए, क्या करेंगे? गूगल पे सर्च मारेंगे, लिख देंगे ना हेल्पलाइन नंबर, ऐसे ही करते हो ना, कर लिया करो इसमें भी। ठीक है, देखो आप इसमें बोला गया 20%, आपसे बोला जा रहा है कि मर्चेंट गेन 20%, ट्वेंटी, गेन 20%, यानी आपको यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज दे दिया गया 20%। ठीक, बोला गया डिस्काउंट है 10% का, डिस्काउंट आपको दिया गया दोस्तों 10% का। बोला जा रहा है shopkeeper would not allow any kind of discount, then what will be the profit percentage, यानी कि अगर शॉपकीपर एक भी डिस्काउंट ना दे तब कितना प्रॉफिट परसेंट होगा। अच्छा आप ये बताओ कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में रिलेशन क्या बना? मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में रिलेशन जरा बताएँ तो प्रॉफिट हो रहा है 20 का, 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट होता है, 100 में 20 जोड़ दो कितना आएगा 120, 100 माइनस डिस्काउंट परसेंट होता है, 100 में 10 घटा दो कितना आएगा 90, 40 से कैंसिल कर दो ऊपर, 40 से कह रहे हैं 30 से कैंसिल करोगे ऊपर 4 आएगा नीचे 3 आ जाएगा। यानी कि अगर मेरे भाई 4 रुपए मार्क प्राइस है तो कॉस्ट प्राइस कितनी है 3 रुपए। आप एक दुकान पे सामान खरीदने जाते हो जिसने, जिस शॉपकीपर की लागत लगी है 3 रुपए, शॉपकीपर की लागत लगी है 3 रुपए, उसने 4 रुपए प्रिंट करके रखा है। यूजुअली आप जाते थे वो आपको डिस्काउंट देता था, लेकिन इस बार क्या हुआ, उसने आपको डिस्काउंट नहीं दिया, उसने आपको डिस्काउंट नहीं दिया। अगर डिस्काउंट नहीं दिया तो वो सामान को मार्क प्राइस पे ही बेच देगा ना, उस वो अगर डिस्काउंट नहीं देगा तो जितना प्रिंट किया है उतने पे बेच देगा, यानी कि यही 4 क्या बन जाएगी सेलिंग प्राइस। अब इसका मतलब अगर डिस्काउंट ना दिया जाए तो भाई 3 के खरीद पे 4 रुपए में बेचा गया, यानी एक का प्रॉफिट दोस्तों कितने पे, 3 पे, तो बताओ 100 पे कितना, जवाब 33.33%, ऑप्शन नंबर बी। डन, सबका आ गया। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं दोस्तों। ठीक है, शॉर्टेस्ट अप्रोच आप सीखते चल रहे हो दोस्तों, तेजी के साथ आप कर रहे हो सवालों को। अगला सवाल ये रहा और ये आपका टाइमर, मोस्ट इंपॉर्टेंट करके मार्क करना, बहुत कंफ्यूजन होती है इसमें। टाइम अप होने वाला है, जल्दी से। क्वेश्चन अच्छा है ये, ठीक है, झटके में आंसर नहीं आएगा। देखो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या बोला गया, डेटा क्या दिया गया, बोला गया कि अंकित मूल्य को लागत मूल्य से 50% पे प्रिंट किया गया, यानी कि अगर कॉस्ट प्राइस आपकी 100 है तो मार्क प्राइस को 50% बढ़ा करके प्रिंट किया गया, यानी 150 प्रिंट किया गया, गया। फिर बोला गया अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों में 20% की वृद्धि हो। अच्छा, हमारे पास सेलिंग प्राइस नहीं है इसलिए मैंने सेलिंग प्राइस को एक्स मान लिया। रीजन क्या है ना, तो मुझे प्रॉफिट लॉस का परसेंटेज दिया गया कि आप उसको सीपी से कनेक्ट कर सकें, नहीं दिया गया ना, प्रॉफिट लॉस का परसेंटेज कुछ नहीं दिया गया, छोड़ दो आप। ना आपको डिस्काउंट परसेंटेज दिया गया कि आप मार्क प्राइस से कनेक्ट कर सकें, इसलिए मैंने सेलिंग प्राइस को क्या मान लिया, अपनी तरफ से एक्स मान लिया। तो आप इस चीज को अगर देख के बताएं, आप यहाँ पे बताएं मुझे कि प्रॉफिट कितने का हो रहा है। तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है, आप कह रहे हो एक्स सेलिंग प्राइस है, 100 कॉस्ट प्राइस है, सेलिंग प्राइस में कॉस्ट प्राइस घटा देंगे एक्स माइनस हंड्रेड। ये मेरा शुरुआत में प्रॉफिट हुआ करता था, इनिशियल प्रॉफिट है ये, ध्यान से देखना, ठीक है। अब अगर कहा जा रहा है कि मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस को बढ़ा दिया जाए, कितना कितना परसेंट बोला गया, बीस परसेंट, बीस बीस परसेंट बढ़ा दिया जाए। तो अगर इसमें बीस परसेंट बढ़ाएंगे तो एक सौ पचास मार्क प्राइस है, बीस परसेंट मतलब क्या हुआ, एक बटे पांच यानी तीस, तीस बढ़ा दोगे वैल्यू एक सौ अस्सी के बराबर। इसको जब आप दोस्तों ट्वेंटी परसेंट बढ़ाएंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट यानी कि वन पॉइंट टू एक्स लिख सकते हैं हम लोग, वन पॉइंट टू एक्स लिख दो, वन ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। तो अब प्रॉफिट कितने का होगा, अच्छा कॉस्ट प्राइस में कोई चेंज नहीं है तो कॉस्ट प्राइस मेरी अभी भी हंड्रेड है। नया प्रॉफिट कितने का होगा, तो आप कहोगे नया प्रॉफिट सेलिंग प्राइस है मेरे भाई कितना, सेलिंग प्राइस है वन पॉइंट टू एक्स और माइनस कॉस्ट प्राइस कितनी है हंड्रेड, ये वैल्यू हमारे पास आ गई। अब जरा ध्यान से देखो, पहले मुझे इतने का प्रॉफिट होता था, इनिशियली मुझे एक्स माइनस हंड्रेड का प्रॉफिट होता था, जबकि अब मुझे one point two x minus hundred का प्रॉफिट होता है। और क्वेश्चन ने कहा कि अब जो प्रॉफिट हो रहा है वो पहले वाले प्रॉफिट का डबल हो रहा है, दो गुना लाभ होता है। अब जो नया प्रॉफिट हुआ, नया प्रॉफिट कितना, one point two x minus hundred, नया वाला प्रॉफिट, ये डबल है किसका भाई, पुराने वाले प्रॉफिट का। अब इसी को आपको सिंप्लीफाई करना है, तो 1.2x माइनस, अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, 2x माइनस one point two x होगा, 2x माइनस one point two x होगा। हम हाइड हो जा रहे हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है भाई, हम थोड़ी देर के लिए हाइड हो जा रहे हैं। चलो तो देखो, अब इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो आप कहेंगे कैलकुलेट करना है आपको इसी चीज को, 1.2x 2x यानी 2x में घटाओगे तो कितना आएगा 0.8x और बराबर कितना, 200 में 100 घटा दोगे तो आपके पास 100 आ जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आएगी 100 अपॉन पॉइंट एट मेरे दोस्तों, यानी इसको हटाओगे आप तो ये हो जाएगा 1000, यानी x की वैल्यू आपकी 125 के बराबर आ गई। x की वैल्यू 125 का मतलब ये हुआ कि सेलिंग प्राइस मेरी कितनी हो गई दोस्तों, 125 हो गई। इस तरीके से हम लोगों ने सेलिंग प्राइस 125 निकाल दी, लेकिन मुझे 125 की एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू कहां पे दे रखी है, आपको दे रखा है कि मार्क प्राइस जो है वो तीन सौ रुपए है। हमारे हिसाब से मार्क प्राइस कितना है 150, तो हमारा 150 अगर 300 के बराबर है तो हमारा 125 किसके बराबर होगा, इसका डबल कितना हो गया 250। आपका जवाब कितने के बराबर 250, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर रहा। ठीक है भाई, तो अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना, इसीलिए मैंने इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया था। आसानी से आप इस तरीके से भी सिंप्लीफाई कर सकते हो। एक्स इसलिए मानना पड़ा क्योंकि इनिशियल जो आपको इंफॉर्मेशन दी गई ना तो उसमें प्रॉफिट परसेंटेज दिया गया था और ना प्रॉफिट या लॉस का परसेंटेज नहीं दिया गया था जिससे कि आप सीपी से कनेक्ट कर सकें, और ना ही आपको डिस्काउंट परसेंटेज दिया गया था जिसकी हेल्प से आप कनेक्ट कर सकें उसे मार्क प्राइस से। ठीक है भाई, चलो तो आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट पे मूव करते हैं मेरे भाई। ठीक है, अगला सवाल, चलो छोटे छोटे सवाल है, जल्दी फटाफट से आप आंसर करते रहो।
बिल्कुल 250 सही आंसर है, ठीक है। देखो वीडियो यूट्यूब पे है, यूट्यूब पे पड़ा रहेगा, रिपीटिशन वाली चीजें नहीं है कि आपको रिपीट किया जाए। अब एक बार में अगर नहीं समझ आया तो दूसरी बार वीडियो देख लिया करो, समझ आ जाएगा, ठीक है। हाँ बिना ऑप्शन के सॉल्व करो, अब तो तुक्केबाजी बंद, अभी तक बहुत देर से तेजी से तुक्केबाजी चल रही थी, अब सही है। चलो आ जाते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन पे। शॉपकीपर अलाउज 10% डिस्काउंट, ऐसे फोकस करो अब direct point to point, 10% discount. उसके अलावा फिर क्या करता है कि एक आर्टिकल फ्री दे रहा है 7 की आर्टिकल पे, तो दो डिस्काउंट हो गए। पहला डिस्काउंट दोस्तों 10% का, 10% का मतलब 1/10 का डिस्काउंट। दूसरा डिस्काउंट कितने का, एक आर्टिकल फ्री है 7 पे, यानी आप कहोगे 1/8, भाई टोटल आर्टिकल 7 और एक जुड़ के 8 हो गया ना। दो डिस्काउंट है, इनका आपको इक्विवेलेंट चाहिए, इक्विवेलेंट सक्सेसिव इक्विवेलेंट, आप कहोगे वैल्यू 10 है तो एक घट के कितनी हो गई 9, यहाँ पे वैल्यू 8 है तो एक घट के कितनी हो गई 7। सिंप्लीफाई कर दो, ये वैल्यू 80 हो गई, यहाँ पे वैल्यू आ गई 63 के बराबर। कोई वैल्यू जो कि शुरुआत में 80 थी बाद में कितनी हो गई 63 हो गई। कोई भी वैल्यू जो कि 80 थी, 80 थी और वो बाद में कितनी हो गई दोस्तों 63 हो गई। कहा जा रहा है कि अगर आर्टिकल्स को 315 रुपए में बेचा गया, इसका मतलब ये 63 कितने में बेचा गया दोस्तों, आपने कहा 315 रुपए में, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई 5, इसका मतलब 80 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे 400 रुपए आपका आंसर, ठीक है। बिल्कुल 400 400 सही बता रहे हो। अब देखो आप सॉल्व कर रहे हो, अब आपके दिमाग पे पड़ रहा है लोड। अभी तक ऑप्शन था तुक्का मार के भर से आगे बढ़ जा रहे थे, हैं, अभी तक ऑप्शन था तो तुक्का मार के बस जय श्री राम का नारा लेके तुक्का मार देते थे आंख मूंद के, हैं। हनुमान चालीसा भी कुछ लोग पढ़ के जय हनुमान ज्ञान गुण सागर रा रा पे जहां पे रुका जिस ऑप्शन पे वही आंसर हो गया, ठीक है। तरीके आपसे देख लो, आप झटके में कर रहे हो, कितनी तेजी के साथ आप करते चले जा रहे हैं। अगला सवाल आपके सामने रहा, टाइमर 1/8, इसलिए कि अभी वेदांती तिवारी बेटे शुरुआत में बताए तो आपको कि जब इतना बोला जाता है इतने पे इतना फ्री, तो टोटल आर्टिकल्स को हम नीचे लिखते हैं, ठीक है। ओके दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरी क्लास सुबह 9 बजे चलती है, आज सेशन नहीं हो पाया था इसलिए हमने ये सेशन दोबारा से रीशेड्यूल किया है, ठीक है। आप लोगों से बस यही बोले कि जितनी स्ट्रेंथ रहती है सुबह उसका आधा तो पहुंचा दो। 1000 बच्चे, 1000 के आसपास बच्चे वहां देखते हैं, 1000, 1100, 1200 सुबह क्लास में। आज तुम लोग 500 भी नहीं पहुंचा पा रहे हो, ठीक है। और फिर हमसे उम्मीद करते हो गुरुजी पीडीएफ टाइम टू टाइम हमको दे तो दे दो। चलो कोई बात नहीं, ओके आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। <clears throat> 20% का प्रॉफिट, 20% डिस्काउंट, यही है। आपको प्रॉफिट दिया गया कितना 20%, आपको डिस्काउंट दिया गया कितना 20%, ठीक है। आपको मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस में रिलेशन मिल जाएगा।
मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस में रिलेशन मिल जाएगा, 100 plus profit percent divide by 100 minus discount percent. 100 में 20 जोड़ दो कितना आ गया 120, 100 में 20 घटा दो कितना आ जाएगा 80 आ जाएगा, सही है। आप इसको कर दो टर्मिनेट, ठीक है, आप इसको टर्मिनेट करो, 40 से कैंसिल करोगे ऊपर 3 नीचे 2, यानी आप ये कह रहे हो कि अगर कॉस्ट प्राइस सपोज 2 रुपए है तो मार्क प्राइस कितनी है 3 रुपए। कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए हम इसको 200 और 300 लिख सकते हैं। क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि आपसे बोला जा रहा है कि अगर वो 10% का discount दे तो मार्क प्राइस 300 है, अगर वो 10% का discount दे दे तो 300 में 10% की कमी करो, 300 का 10% कितना होता है 30 होता है, 30 की कमी कर दो कितना आ जाएगा, 300 में 30 की कमी कर दो कितनी आ जाएगी वैल्यू 270 आ जाएगी। यानी कि सेलिंग प्राइस कितनी हो गई दोस्तों 270 रुपए हो गई। अब कॉस्ट प्राइस 200 और सेलिंग प्राइस 270, कितने का प्रॉफिट आपको देखने को मिला 70 का प्रॉफिट दोस्तों कितने पे 200 पे, 70 का प्रॉफिट 200 पे, तो बताओ 100 पे कितना 7 अपॉन, साफ साफ दिख रहा है कितना आंसर आ गया 35%, सबका 35% आ गया, ठीक है। क्वेश्चंस उसी टाइप पे हैं, ठीक है भाई, बिल्कुल मोहित सिंह, हाँ भैया याद कर रहे हैं हम आपको मोहित सिंह, ठीक है, इतना ओके, बस इसी पे फोकस किया करो। दो इंपॉर्टेंट रिलेशन है आपके सामने, दो इंपॉर्टेंट मार्क कर लो अगर आपको ना पता हो, ठीक है। पहला पहला इंपॉर्टेंट तो ये है कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का जो रिलेशन होता है वो 100 plus profit percent upon 100 minus discount percent होता है, एक पॉइंट ये। और दूसरा पॉइंट ये कि अगर एक से ज्यादा discount होते हैं, D1 सपोज आपको दिया गया वन अपॉन एक्स और दूसरा दिया गया D2, दो discount आपको दिए गए वन अपॉन वाई, एक से ज्यादा discount है तो वो आपके सक्सेसिव होते हैं, उनको ब्रेक करने का तरीका यही होता है, एक्स है वैल्यू तो एक घट के एक्स माइनस वन हो गई, दूसरा अगर वाई है तो घट के वाई माइनस वन हो गई, फिर मल्टीप्लाई कर ले तो एक्स वाई है तो यहाँ पे एक्स माइनस वन और वाई माइनस वन हो गया रेशियो। यही हम लोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे मूव करते हैं मेरे भाई, अगला सवाल ये रहा। लास्ट में 20 सवाल करके हमें क्वेश्चन ऑफ द डे भी डिस्कस करना है, ठीक है। आप लोग सेशन अगर आपको ठीक है, थोड़ा तेजी हम बना रहे हैं, जानबूझ के बना रहे हैं, वरना इतने क्वेश्चन आप लोग सॉल्व ही ना कर पाते, ठीक है भाई। थोड़ा स्पीड बनाए हैं वो भी जरूरी है कहीं ना कहीं, ठीक है। सुबह 9 बजे डेली क्लास होती है, 9 AM पे डेली क्लास होती है मेरी, ठीक है। ये रीशेड्यूल किया मैंने क्लास को, सुबह वाली क्लास नहीं हो पाई थी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इस सवाल में अगर ध्यान से देखें मेरे दोस्तों तो आपसे क्या कहा जा रहा है, merchant fixes the selling price of his goods 15% above the cost price, यानी कि अगर 100 रुपए उसने खरीदा है तो 15% उसने बढ़ा करके प्रिंट कर दिया, यानी मार्क प्राइस 115 रुपए हो गई। बोला गया कि 12% का वो discount, फिर क्या बोला, he sells his goods at twelve, 12% less than fix price, यानी अब उसने 12% की कमी कर दी। अब 115 का 12% पहले आप निकाल दो, तो 115 का दोस्तों 12% कितना होगा, तो 12 गुणे 15 कितना होता है 180, 12 एक कम 12 और एक मिलके 13 हो गया, 100 है नीचे तो 13.8, यानी कि अब इस 115 में 13.8 आप घटाएं, ठीक है भाई।
100, ये जो आपके सामने लिखा हुआ है 115, इस 115 में दोस्तों आप 13.8 घटा दें तो कितना आ जाएगा? 115 में 14 घटा दो पूरा तो कितना आता है? 115 में 14 घटाओगे तो 101 आ जाएगा, दशमलव दो, तो 101.2 के बराबर आ गया। 3.25, 1.5, क्या क्या बता रहे हो यार, फिर से देख लो। उसने 15% उसने क्या कर दिया, बढ़ा के एक व्यापारी लागत, merchant fixes the selling price of his goods 15% at his goods at 15% above the cost price, ठीक है, इतना 115। उसके बाद वो 12% कम प्राइस पे बेचता है, तो 115 में 12%, 115 का 12% कितना होता है, बारह गुणे पंद्रह एक सौ अस्सी, एक कैरी बारह एक कम बारह एक तेरह हो गया, तेरह दशमलव आठ। अब 115 में आपको घटाना है, यही 115 में आपको घटाना है, कितना आ जाएगा यहाँ पे, 20 हो गया ये, और फिर आप दस चार में तीन घटाओ एक आ गया, ग्यारह में एक घटा दो तो दस आ गया, वही चीज तो लिखा है मैंने 101.2 है ना, 101.2 वही चीज लिखा है ना आपने। अब देख लो आप कहां कहां पे गलती कर रहे हो। इसका 15% कितना आया था, 13.8 आया था, और आपने क्या किया, 13.8 की कमी कर दिया, इस 115 में 13.8 की कमी कर दिया, 101.2 में आप बेच रहे हो। सामान को 100 रुपए में खरीदा था आपने, 101.2 में बेच रहे हो, यानी कितने का प्रॉफिट हुआ आपको, 1.2% का प्रॉफिट, 1.2 आपके सामने दोस्तों, ये आपका आंसर रहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला सवाल आपका ये रहा दोस्तों, और आपका टाइमर स्टार्ट होता है। ठीक है, अब आपसे परसेंटेज पूछा है इस सवाल में, ध्यान से देखना भाई, आपसे क्या पूछा गया है इस क्वेश्चन में, 480 रुपए वैल्यू दी गई, मुझे कोई काम नहीं, क्यों? क्योंकि मुझसे प्रॉफिट परसेंट पूछा है। हम तो बस यही देखें कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रिलेशन क्या है। क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि मुझे डिस्काउंट परसेंटेज दिया गया, डिस्काउंट परसेंटेज है 10% का, और मुझे प्रॉफिट परसेंटेज दिया गया दोस्तों कितना, 8% का। हमें पता है दोस्तों क्या, हमें एक चीज पता है, मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रिलेशन क्या होता है। तो mark price upon cost price करोगे तो 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट यानी 108, डिस्काउंट परसेंटेज है 10% का, 100 माइनस 10 कर दिया, वैल्यू 90 के बराबर आ गई, सही है इतना। अब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे, किससे कैंसिल किया जाए, 2 से कैंसिल या फिर 9 से कैंसिल करो, तो 9 से कैंसिल करोगे, 18 से कैंसिल मारो, 18 पंचे 90 और 18 गुणे 6 108, यानी आपको पता चल गया कि कॉस्ट प्राइस अगर 5 तो मार्क प्राइस कितनी 6। अगर कहा जा रहा है कि कोई भी अगर डिस्काउंट ना दिया जाए तब प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, तो आपको पता है in case of no discount, इस चीज को ध्यान रखना दोस्तों, in case of no discount, ये प्रैक्टिकल सी बात है, कोई रटने वाली बात नहीं है। In case of no discount mark price ही हमारी सेलिंग प्राइस बन जाती है। अगर कोई डिस्काउंट ना दिया जाए तो मार्क प्राइस ही सेलिंग प्राइस बन जाती है। तो ये मार्क प्राइस अगर हमारी छह रुपए है, कॉस्ट प्राइस पांच है, यानी कितने का प्रॉफिट हुआ, तो आपने कहा एक का प्रॉफिट दोस्तों कितने पे, पांच पे, तो एक बटे पांच मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, जवाब बीस परसेंट के बराबर आएगा। बिल्कुल सबका सही है। जिन बच्चों का अभी नहीं हो पा रहा है दोस्तों वो सेशन को दोबारा रिपीट करके देख लेना, वीडियो तुम पीछे लेके चले जाओ, बैक मारो, दोबारा सुन लो, आराम से समझ आ जाएगा।
ठीक है, क्लियर। आइए अगले सवाल पे मूव करते हैं मेरे भाई, अगले सवाल पे मूव करते हैं। अगला सवाल ये रहा आपका क्वेश्चन ऑफ द डे, बहुत ही सुपर्ब क्वेश्चन, अभी आपको बहुत अच्छा लगेगा अगर आप देखेंगे तो। ठीक है, छोटे छोटे सवाल हैं, इसी से आपके कंसेप्ट इतने मजबूत हो सकते हैं अगर आप तेजी के साथ करने की कोशिश करें। हाँ भाई इसित सिंह, लॉकडाउन के बाद भी चलेगी जीरो टू हीरो, क्यों नहीं चलेगी। चलो, तो आपसे इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि 20% का डिस्काउंट, ये बोला गया, ठीक है, किसी वस्तु को 20% डिस्काउंट देने पे क्या प्रॉफिट होगा अगर बिना बिना डिस्काउंट के 40% का प्रॉफिट होता था। 40% का प्रॉफिट होता था, इसका मतलब क्या हुआ, 40% का प्रॉफिट होता था। What is the profit, what is the percentage of profit in selling an article at a discount of 20% which was earlier being sold at 40%। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले 40% के डिस्काउंट पे दिया जाता था, तो इसका मतलब कि 100 रुपए अगर कॉस्ट प्राइस हुआ करती थी तो इसका मतलब सेलिंग प्राइस जो होती थी मेरी दोस्तों वो क्या होती थी, बोला गया सबसे पहले 40% का प्रॉफिट होता था, यानी उस समय सेलिंग प्राइस कितनी होती थी, 140 रुपए होती थी। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, इसका मतलब आप ये बताओ, बोला गया व्हाट इज द, ये बोला जा रहा है कि what is the percentage profit in selling an article at a discount of 20% which was earlier being sold at 40% profit, यानी कि पहले वो एक किसी वस्तु को 20% छूट देने पर क्या लाभ होगा, जबकि पहले ये लाइन हम ढूंढ रहे थे, यही इतनी देर से यही शब्द ढूंढ रहे थे, बिना छूट के बेचने पर उसको 40% को प्रॉफिट मिल रहा था। ये चीज मुझे इंग्लिश वाली लैंग्वेज में नहीं मिल रही थी, यही चीज हम आपको इतनी देर से रुक रहे थे, इसीलिए थोड़ा सा अड़चन अड़चन आ रही थी बोलने में कि ये लाइन आपको पता होनी चाहिए ना भाई। पहले डिस्काउंट नहीं दिया जाता था, इसका मतलब सेलिंग प्राइस ही मार्क प्राइस थी। पहले डिस्काउंट नहीं दिया जाता था तो सेलिंग प्राइस मार्क प्राइस दोनों वही सेम थी, उसको 40% का प्रॉफिट होता था। अब क्या किया जा रहा है, 20% का डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो 20% का डिस्काउंट दिया जाएगा तो 140 का 20% 14 दूनी 28 होता है, 28 की कमी कर दो, 28 की कमी करोगे तो 112 आ जाएगा। यानी अब सामान को अगर 100 रुपए में खरीद रहे हो तो 112 में बेच रहे हो, कितने परसेंट का प्रॉफिट, 12% का प्रॉफिट आ गया। कुछ लोग 75% बता रहे हैं, कुछ लोग 12% बता रहे हैं, कुछ लोग 60% बता रहे हो। देख लो अब कलाकारी, बिल्कुल खीरी वाले वर्मा जी, कलाकारी आप सारे लोग देख लो कि बगैर ऑप्शन ना दिया जाए तो कितना भयंकर आपका आंसर वेरी करता है। कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता आप में से बहुत ज्यादा लोगों को कि कॉन्फिडेंटली आप आंसर बता पाए। यही लाइन हम ढूंढ रहे थे, यही लाइन आपको मैंने बताया कि बिना छूट के पहले बेचा जाता था और 40% का प्रॉफिट होता था, पहले 40% का प्रॉफिट होता था विदाउट डिस्काउंट। जब बिना डिस्काउंट के दिया जा रहा था इसका मतलब कि वो जो 140 रुपए सेलिंग प्राइस थी वही मार्क प्राइस भी थी, डिस्काउंट नहीं दिया था उसने पहले शुरुआत में।
क्लियर? अगले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, टाइमर स्टार्ट होता है। देखो जितने नए दोस्त जुड़ रहे हो, जिनको टाइम मेरी ना पता हो, मेरी क्लासेस सुबह नौ बजे डेली चलती हैं। अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, हर क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा, ठीक है। और अगर आपने Zero to Hero की क्लासेस नहीं देख ली ये तभी तो आज स्पीड बनाए आपके सामने, इस तरीके से थोड़ा Zero to Hero की क्लास चलती है। बस पंद्रहवां क्वेश्चन पहुंच चुके हो, ठीक है। आते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को ध्यान से देखा जाए। सेशन को लाइक वाइक भी करते रहो यार, तुम लोग बोल नहीं रहे हम देखो लाइक वाइक करने के लिए, लेकिन अपनी तरफ से करते रहो यार, ठीक है। खाना वाना तो खा लिए होगे सारे लोग, है ना, खाना वाना तो सब लोग खा लिए होगे। चलो आराम से देख रहे हो ना, बस लाइक वाइक टच करते रहो। ओके, अब कहा जा रहा है कि राघवन ने एक स्कूटर परचेज किया at 80% of his its mark price, यानी कि मार्क प्राइस कुछ थी, सपोज हमने मान लिया कि मार्क प्राइस उसकी सौ रुपए थी, हमने कह दिया स्कूटर की मार्क प्राइस सौ रुपए थी, ठीक। और इन्होंने क्या किया, राघवन ने क्या किया, उसको 80% पे परचेज कर लिया, यानी 80% पे, यानी इन्होंने 80 रुपए में उसको परचेज कर लिया और बेच दिया 104% ऑफ इट्स मार्क प्राइस, यानी इसका 104% कितना होगा, 104 ही होगा, इतने में इन्होंने इसको बेच दिया, सेलिंग प्राइस 104 हो गई, यानी कितना प्रॉफिट आपको देखने को मिला। तो आप कह रहे हो ना 24 का प्रॉफिट कितने पे, 80 पे, 24 का प्रॉफिट 80 पे, तो बताओ 100 पे कितना, 20 से कैंसिल कर दो, नीचे 4 आएगा, ऊपर 5 आएगा, 4 से इसको कैंसिल किया 6 आ गया, 6 पंचे कितना आ गया 30%, तो आपका आंसर कितना रहा 30%, बिल्कुल सब लोग बता रहे हो, ठीक है, क्लियर। अच्छा अभी क्लास के लिए बैठे हो, चलो भाई सही है, हाँ हम भी नहीं खाए हैं, मुझे लगी है भूख अब। <laughs> चलो क्लास खत्म करके हम लोग खाते हैं फिर साथ में, ठीक है भाई। आइए इस सवाल पे भी करते हैं, इस सवाल को देखा जाए। अच्छा राजेश कुमार सबको पार्टी दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलिए दोस्तों टाइम समाप्त होता है आपका, ठीक है। देखते हैं इस क्वेश्चन को। बोला जा रहा है dishonest shopkeeper professes to sell he sell clothes जो है एट कॉस्ट प्राइस। इसका मतलब कॉस्ट प्राइस पे बेचने की बात कर रहा है, और उसने उस ये एक चीज दिमाग में रखना आपने, एज्यूम कर लो, खुद से एज्यूम कर लो। uh, क्या एज्यूम करेंगे आप कि उसकी खुद की कॉस्ट लगी है सौ रुपए फॉर uh, कितने के लिए, सौ सेंटीमीटर के लिए, ऐसे आप एज्यूम कर लो तो आपके लिए थोड़ा आसान हो जाएगा कैलकुलेशन, ठीक है। हमने एज्यूम कर, जैसे आप रॉन्ग वेट वाले क्वेश्चन करते थे ना, तो हजार रुपए हजार ग्राम के लिए मान लेते थे, तो हम सौ रुपए उसकी खुद की कॉस्ट मान रहे हैं, जो जो जहां से थोक में उठाया है सामान उसकी बात कर रहे हैं। कॉस्ट हजार रुपए, सौ रुपए फॉर 100 सेंटीमीटर, यानी कि 100 सेंटीमीटर कपड़े की उसकी खुद की लागत जो शुरुआत में लगी है वो लगी है 100 सेंटीमीटर। अब सोचो, उसने बोल दिया कि कॉस्ट प्राइस पर बेचेंगे, उसने बोल दिया कि कॉस्ट प्राइस पर बेचेंगे, इसका मतलब क्या हुआ, कोई आदमी उसके पास आया एक मीटर कपड़ा खरीदने के लिए, एक मीटर कपड़ा खरीदेगा तो वो एक मीटर कपड़े के बदले में दुकानदार को 100 रुपए देके चला जाएगा, और दुकानदार के हाथ में अगर 100 रुपए आ गए तो वो दुकानदार के लिए सेलिंग प्राइस बन गई, ठीक, क्योंकि कॉस्ट प्राइस पर उसने बेचने की बात कर दी है, बोला है कॉस्ट प्राइस हमारी भाई खुद की लागत 100 रुपए, उसने खुद बता दिया, उसने बोला कि मेरी लागत 100 रुपए लगी है और हम अपनी लागत पे बेचेंगे। तो कोई आदमी उससे सामान खरीदा, उसने एक मीटर कपड़ा खरीदा, 100 रुपए उसको दे दिया, लेकिन दुकानदार ने क्या एक्चुअल में उसको सौ सौ सेंटीमीटर दिया, क्या उसको एक मीटर दिया कपड़ा? नहीं, उसने दुकानदार ने उसको कितना दिया, मात्र 90 सेंटीमीटर, उसने मात्र 90 सेंटीमीटर दिया। इसका मतलब उसकी खुद की लागत जो गई वो खाली 90 रुपए गई, 90 सेंटीमीटर गया तो 90 ही गई ना, बस यही सीपी 90, कॉस्ट सेलिंग प्राइस 100, इसका मतलब 10 का प्रॉफिट 90 पे, तो बताओ 100 पे कितना, आपका जवाब 11.11% के बराबर। डन, ठीक है। नेक्स्ट टाइमर। हाँ भाई, मॉर्निंग का क्लास प्रदीप कुमार आज नहीं हुआ था, इसीलिए मैंने कहा कि नुकसान ना हो आप लोग का, ठीक है। अभी शाम को दिन भर तो ऐसी क्लासेस क्लासेस ही रहती हैं, है ना, दिन भर तो क्लास ही क्लास रहती है, इसलिए शाम को रात में शेड्यूल करवा दिया मैंने, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो देखो एक डिस्काउंट यहाँ पे दिया गया है दोस्तों 30% का, एक डिस्काउंट है 30% का और दो और डिस्काउंट है 20% एंड 10%। तो इस 20% और 10% का इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा आपका, हो गया 20 plus 10 minus 20 multiplied by 10 upon 100, equivalent discount निकाल रहे हैं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका 28%, यानी एक डिस्काउंट है 28% और इस 20 और 10 का इक्विवेलेंट हो जाएगा 28%। यानी कि अगर 100 रुपए कोई सामान किसी दुकानदार ने किसी सामान के ऊपर अगर 100 रुपए प्रिंट किए हैं तो वो पहले दोस्तों आप ध्यान से देखें तो 30% का डिस्काउंट देता था, यानी कितने रुपए का डिस्काउंट देता था, 30 रुपए का डिस्काउंट देता था। और उधर बोला गया जब 20 और 10 का अलग अलग देता है तो उस कंडीशन में वो कितने का डिस्काउंट देता है, 28%, यानी 28 रुपए का डिस्काउंट देता है। इनके बीच का डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आप खुद ही देखो, डिफरेंस कितने का है दोस्तों, 2 रुपए का, और इसी 2 की वैल्यू क्वेश्चन ने बताई है 170 रुपए, तो 1 की वैल्यू हो गई हमारी 85। आपसे पूछा गया मार्क प्राइस बताओ, 85 से मल्टीप्लाई कर दिया, 8500 रुपए दोस्तों आपका आंसर आ गया, 8500। सबका बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सब लोगों ने सही आंसर बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, किया जाए, ये तो आप कर चुके हो है ना, ये सवाल हम लोग कर चुके हैं। अगला सवाल, ये सवाल हम लोग अभी भी डिस्कस कर चुके हैं, है ना। नेक्स्ट आपके सामने 19वां नंबर ये रहा। अच्छा ये भी आपने कर लिया है, ये सवाल रिपीट हो गए, ये सवाल भी आपने कर लिया दोस्तों, है ना। ये आपका जो था ठीक है, इस क्वेश्चन को देखें, ये आपका हमने कल के सेशन में क्वेश्चन ऑफ द डे में आपको दिया था, कुछ लोगों ने सॉल्व किया, कुछ लोगों ने सॉल्व नहीं किया। ठीक है, कुछ लोगों ने सॉल्व किया और ज्यादातर लोगों ने सॉल्व नहीं किया। अब ध्यान से देखो, इसमें दो कंसेप्ट यूज हो रहे हैं। ठीक है भाई, दो कंसेप्ट यूज हो रहे हैं, जरा ध्यान से देखें दोनों कंसेप्ट क्या है। एक तो ये बोला गया कि ऐसे बोला गया, a merchant, merchant observe that he earn profit of selling price of 7 kilogram sugar, यानी कि उस मर्चेंट को सात किलोग्राम, सात किलोग्राम शुगर की सेलिंग प्राइस के बराबर का प्रॉफिट हो रहा है। देखो ऐसे लिखो, एक शॉपकीपर ने ऑब्जर्व किया कि उस व्यक्ति को प्रॉफिट हो रहा है 7 किलोग्राम की सेलिंग प्राइस के बराबर। ठीक है, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को अच्छे से। ठीक है, आफ्टर सेलिंग 21 किलोग्राम शुगर, यानी 21 किलोग्राम शुगर बेचने पे कितने का प्रॉफिट होगा? आप कहोगे 21 किलोग्राम की सेलिंग प्राइस में से 21 किलोग्राम की कॉस्ट प्राइस अगर घटा देंगे तो यहाँ पे हमें 7 किलोग्राम की सेलिंग प्राइस के बराबर का प्रॉफिट मिल जाएगा। यही हुआ। थोड़ा और आगे कैलकुलेट कर दो, 21 में 7 घटाओगे तो कितना आ जाएगा, 14 7 21, 14 मल्टीप्लाइड बाई एसपी बराबर, यहाँ पे आप देखोगे तो कितना हो जाएगा, 21 मल्टीप्लाइड बाई सीपी। 7 से कैंसिल किया 2 आ गया, इधर आ गया 3, यानी आप लिखोगे एसपी अपॉन सीपी की वैल्यू 3 अपॉन 2 के बराबर। चलो इतना तो मैंने लिख दिया, छोड़ दो इसी पित्ते पे। ठीक है, हम हाइड हो रहे हैं, हम हाइड हो रहे हैं, थोड़ा जगह बनाए यहाँ पे। देखो अब यहां तक आपने कर दिया, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रिलेशन आपने 3/2 लिख दिया भाई। आगे बोला जा रहा है, एक चीज ध्यान दो कि आगे ये बोला गया आपसे कि profit earn on 8 kilogram sugar, 8 kilogram sugar पे जो उसको प्रॉफिट हो रहा है is equal to the discount given on 16 kilogram sugar, ये बराबर है 16 किलोग्राम शुगर पे दिए गए डिस्काउंट के बराबर। यानी प्रॉफिट अपॉन डिस्काउंट का अगर आप रेशियो लोगे तो कितना आ जाएगा, आप कहोगे 2/1। इसका मतलब ये हुआ कि अगर शॉपकीपर ने 1 रुपए का डिस्काउंट दिया मेरे भाई, शॉपकीपर अगर ऐसे देखो यहाँ पे कि शॉपकीपर अगर 1 रुपए का डिस्काउंट दे रहा है तो इसका मतलब उसे 2 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। हालांकि यहां से आप जरा प्रॉफिट परसेंटेज बता दें आप सारे लोग कितना आएगा प्रॉफिट परसेंटेज। देखो 2/3 का मतलब क्या हुआ, 1/2 मल्टीप्लाइड बाय 100, आपका जवाब प्रॉफिट परसेंटेज का मतलब आ गया 50% के बराबर। ये तो आपको मिल चुका है। कितना आप लोग का आंसर आ रहा है भाई, एक बार आप लोग का भी आंसर देख लें हम। ठीक है, कितना आंसर आ रहा है, 33.33 सारे लोग बता रहे हो। ठीक है, कोई बात नहीं, यहां तक कहानी क्लियर हो गई कि 50% का प्रॉफिट परसेंटेज है, ये बात तो आप सबको पता है, इसको हटाओ। ठीक है, क्लियर इतना। अब देखो आपको पता है यहां से शुरू है मेन खेल आपका डिस्काउंट। देखो आपसे प्रॉफिट परसेंट और डिस्काउंट परसेंट का डिफरेंस पूछा है ना, प्रॉफिट परसेंट तो आपने निकाल दिया, आपका टारगेट डिस्काउंट परसेंट है। डिस्काउंट परसेंट कैसे निकलेगा, ध्यान से देखो।
मार्क प्राइस आपको नहीं पता, आपको खाली कितना पता है, आपको पता है सीपी है दो रुपए तो सेलिंग प्राइस है कितनी दोस्तों, तीन रुपए। मार्क प्राइस आपको नहीं पता है। आप मुझे एक चीज का जवाब दें दोस्तों कि अगर हम इसको बीस और तीस मान लें, ठीक है, और आप ये कहें कि यहाँ पे उसको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, बीस और तीस अगर लिख दिया मैंने, हम आपसे कहते हैं कि प्रॉफिट हो रहा है उसको दस रुपए का। आप इस रेशियो को देखो कि अगर दस दो रुपए का प्रॉफिट हुआ तो डिस्काउंट एक रुपए को दिया गया, अगर बीस का प्रॉफिट होता तो डिस्काउंट दस का दिया जाता। यहाँ प्रॉफिट दस का हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि डिस्काउंट जो दिया गया है वो दस का आधा दोस्तों कितने का दिया गया है, पाँच का दिया गया है। तो अब जो मार्क प्राइस आएगी वो मार्क प्राइस कितनी हो जाएगी, थर्टी फाइव। कैसे कि आप भाई यहाँ पे वो वैल्यू लिखोगे ना जिसमें पांच रुपए कमी करने के बाद आपने तीस रुपए में बेचा है सामान को, तो मार्क प्राइस मिल गई थर्टी फाइव। अब डिस्काउंट परसेंटेज आप लिखोगे कितना, five upon thirty five multiplied by hundred, तो पाँच बटे पैंतीस का मतलब एक बटे सात हो गया दोस्तों। डिस्काउंट परसेंटेज आ गया आपका fourteen point two eight percent के बराबर, डिस्काउंट परसेंटेज आ गया fourteen point two eight percent, profit percentage है मेरे भाई फिफ्टी परसेंट। इन दोनों का डिफरेंस पूछा था, पचास और चौदह दशमलव दो आठ का डिफरेंस लोगे, आपका जवाब पैंतीस दशमलव सात दो परसेंट, ठीक है, thirty five point seven two percent ये आ जाएगा। ठीक, क्लियर हो गई कहानी। तो गलतियां आप लोगों में से बहुत, जैसे किट्टू सिंह लिखो लगातार परेशान है, किट्टू सिंह कह रहे हैं कि गलत हो, किट्टू सिंह का आंसर गलत आ रहा है, ठीक है। ये रही ओवरऑल कहानी दोस्तों इस पर्टिकुलर सेशन की, इस पर्टिकुलर इस एक्सप्लेनेशन की। अगर आपको ये कहीं पे भी समझने में अचरज हुई हो तो इसको आप वीडियो आपके पास रहेगा, इस वीडियो को दोबारा से जरूर देखें, आपको समझ आ जाएगा। अगर दो बार देखो, तीन बार देखो, नहीं समझ आया बेटे देखो महाकाल जी आप कह रहे हैं कि बीस और तीस समझा दो, सीपी और एसपी का रेशियो दो और तीन था, अगर सीपी एसपी का रेशियो दो और तीन है तो आप कुछ भी लिख सकते हो ना, बीस तीस लिखने का मन हो वो लिख दो, दो सौ तीन सौ लिखने का मन हो वो लिख दो, ठीक है भाई, ठीक है। तो बस वही बीस और तीस लिखा हमने ताकि हमें ऐसा ना हो कि यहाँ पे पॉइंट फाइव वगैरह लिखना पड़े, बस यही करना है, ठीक है भाई। चलो पूजा सिंह गलत हो गया, कोई ना, ओके। तो ये रही आपके सामने ओवरऑल दोस्तों आज के इस सेशन की कहानी, ठीक है। अब हम आपको कुछ और चीजें बताते हैं, जैसे कि ये बैंक महापैक आपके लिए सबसे भयंकर समझ लो अभी के दौर में वरदान साबित होने वाला है। बैंकिंग महापैक जितने भी बैचेस हम लोगों के लॉन्च होते हैं, चाहे मेरे, चाहे संतोष कुमार रे सर के, चाहे आशीष गौतम सर के, जितने भी बैचेस लॉन्च होंगे वो सारे बैचेस आपको महापैक में मिल सकते हैं। और सिर्फ हम ही लोगों के नहीं, बैंकर्स अड्डा पे जितने भी फैकल्टीज हैं सबके बैचेस आपको दोस्तों मिलेंगे। इसी इतनी प्राइस, मार्क प्राइस आपकी इसकी यही है, मतलब यही है, मार्क प्राइस तो ज़्यादा है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। इसमें आपको एक हज़ार से ज़्यादा टेस्ट सीरीज मिलेगी, पाँच हज़ार से ज़्यादा आपको वीडियो मिलेंगे, लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी सारे बैचेस के दोस्तों। Y one seven nine code apply करोगे इस पर्टिकुलर चीज़ पे आपको थर्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। तो जितना कुछ इसमें मिल रहा है उसके हिसाब से ये प्राइस बहुत कम है, जितनी चीज़ें इसमें मिल रही हैं, ठीक है। साथ ही साथ हम आपको बता दें मेरी डेली क्लास जो होती है वो नाइन ए एम पे होती है, सुबह नौ बजे हम सिंपल इंटरेस्ट की शुरुआत कर रहे हैं। प्रॉफिट लॉस खत्म हो गया ना, ये मत कहना बच्चे, मुझे पता है कि ज़्यादा है नहीं हमारे वाले जो सुबह नौ बजे वाले बच्चे रहते हैं, ज़्यादा सब नहीं है, कुछ है कुछ नहीं है।
ध्यान रखना कल सिंपल इंटरेस्ट होगा, जो भी आपके यार दोस्त जिनको कनेक्ट ना कर पाए हो उनको बता देना कल हम सिंपल इंटरेस्ट की शुरुआत करने चल रहे हैं। प्रॉफिट लॉस आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो 9 बजे सुबह मुलाकात करते हैं adda247 पे। अगर आज का सेशन आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना सेशन को दोस्तों, जाते जाते कमेंट करके बताएं अपने जो भी क्वेरीज हो, जो भी डाउट्स हो, वो सब कुछ बता देना, कमेंट करें ताबड़तोड़ तरीके से, ठीक है। अच्छा लगा तो बस अच्छा अच्छा कमेंट करना, बुरा लगा तो गंदा गंदा कमेंट कर देना, लेकिन शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूलें। चलिए ख्याल रखें अपना। Good night to all of you my dear friend, ठीक है। Thank you, bye bye, take care.